हेलो स्टूडेंट्स, इस one liner question answer series में हम कंप्लीट करेंगे साइंस के दूसरे वीडियो लेक्चर के वन लाइनर क्वेश्चंस को। इस वीडियो को रिवीजन पर्पस के हिसाब से बनाया गया है। यदि आप इस वीडियो का सबसे बेहतर फायदा चाहते हैं तो कॉर्नर पे दी गई आई बटन पे क्लिक करके सबसे पहले दूसरे वीडियोस के थ्योरेटिकल पोर्शन को अच्छे तरीके से पढ़ लीजिए। उसके बाद में दिए गए प्रश्नों का आंसर दीजिएगा, जिससे कि आपका इस लेक्चर का पूरा तैयारी बहुत अच्छे से हो जाएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो लेक्चर की। तो पहला क्वेश्चन है, मिश्रण के अवयवों को अलग करने की प्रक्रिया कहलाती है। तो इसका सही आंसर होगा पृथक्करण। यानी मिश्रण क्या है, पिछले लेक्चर में बात कर चुके हैं, दो पदार्थों को मिलाएंगे तो मिश्रण बनेगा, इन्हें अलग करने की प्रक्रिया क्या कहलाएगी, पृथक्करण। दूसरा प्रश्न है, विषमांगी मिश्रण को पृथक करने की विधि क्या कहलाती है। तो इसका आंसर है छानन विधि, यानी कि दो पदार्थों को छानकर अलग करना। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, डाई को स्याही के अलग-अलग रंगों से कैसे पृथक करते हैं। डाई क्या है, विभिन्न प्रकार के रंगों को जब मिला देंगे तो वो डाई बन जाती है। अब डाई से यानी विभिन्न रंगों को मिलाकर अलग कैसे करेंगे, तो उसे कहा जाता है वाष्पीकरण, यानी वाष्पीकरण प्रक्रिया। अगला प्रश्न इसी पर संबंधित है कि किसी द्रव का उसके क्वथनांक यानी बॉइलिंग पॉइंट से पहले वाष्प में बदलना कहलाता है। तो इसका आंसर आएगा वाष्पीकरण, यानी वाष्पीकरण वह प्रक्रिया है जब कोई द्रव अपने बॉइलिंग पॉइंट से पहले ही वाष्प में यानी वेपर में बदल जाता है। अगला प्रश्न करते हैं। अगला प्रश्न है, दूध से क्रीम पृथक किया जाता है, यानी किस यंत्र का इस्तेमाल करेंगे इसमें, तो आंसर आएगा अपकेंद्रीय यंत्र, जैसे कि हम मिक्सर के इस्तेमाल से करते हैं। मिक्सर क्या है, एक अपकेंद्रीय यंत्र है। अगला प्रश्न है, प्रयोगशाला में रक्त तथा मूत्र की जांच के लिए किस यंत्र का प्रयोग होता है, तो इसका आंसर भी आएगा अपकेंद्रीय यंत्र। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न करते हैं। अगला प्रश्न है, कपड़े निचोड़ने हेतु उपयोगी यंत्र है। इसका सही आंसर होगा अपकेंद्रीय यंत्र। जैसे हम वॉशिंग मशीन में ड्रायर से कपड़ों को निचोड़ते हैं, वह वास्तविकता में क्या है, एक प्रकार का सेंट्रीपिटल डिवाइस है, यानी कि अपकेंद्रीय यंत्र है। अगला प्रश्न है, दो अघुलनशील द्रवों के मिश्रण को पृथक करेंगे, तो इसका आंसर आएगा पृथक्करण कीप। हम जानते हैं कि इस प्रकार से एक कीप होती है। यदि आप वीडियो लेक्चर अभी तक आप देख चुके हैं तो आपको पता चल गया होगा कि मैं सीक्वेंस में ही, उस वीडियो के सीक्वेंस में ही आपको क्वेश्चन बता रहा हूं कि कैसे थियोरेटिकल पोर्शन से क्वेश्चन बनते हैं। तो ये पृथक्करण कीप होती है, यहाँ पे एक नॉब होती है, यहाँ दो द्रवों को मिला, मिले हुए द्रवों को यहाँ पर डाल दिया जाता है। एक द्रव दूसरे द्रव से अघुलनशील होता है, इसीलिए नीचे वाला द्रव अलग हो जाने पर ऊपर वाले द्रव के आते वक्त हम इस नॉब को बंद कर देते हैं। तो ये होती है पृथक्करण कीप। अगला प्रश्न है, नमक तथा अमोनियम क्लोराइड के मिश्रण को पृथक करेंगे, तो इसका आंसर होगा ऊर्ध्वपातन। ऊर्ध्वपातन यानी इंग्लिश में इसे हम कहेंगे सब्लिमेशन। अगला प्रश्न है, ठोस से गैस में पदार्थ के सीधे परिवर्तन को कहेंगे, तो वह प्रक्रिया क्या होगी जब ठोस से सीधे गैस में कोई पदार्थ बदल जाएगा, उसे कहेंगे ऊर्ध्वपातन यानी सब्लिमेशन। सीधी सी बात है, ठोस से गैस में बदलें या गैस से सीधे ठोस में, ऐसे परिवर्तन को हम ऊर्ध्वपातन यानी सब्लिमेशन कहते हैं। अगला प्रश्न है, काली स्याही में विद्यमान रंगों की मात्रा को किस विधि द्वारा ज्ञात किया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा क्रोमेटोग्राफी। मैंने आपको बताया था एक ग्लास में हम इस प्रकार से एक कागज डालते हैं और उसके ऊपर अलग-अलग रंग जो है वो दिखाई देने लग जाते हैं। वीडियो लेक्चर में मैंने समझाया है। आगे बढ़ते हैं, एसीटोन को जल से पृथक करने के लिए किस विधि का प्रयोग करते हैं? तो इसका सही आंसर होगा आसवन विधि। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न करते हैं। अगला प्रश्न है, जल का क्वथनांक यानी बॉइलिंग पॉइंट होता है, तो इसका आंसर आएगा 100 डिग्री सेल्सियस। यहाँ पर माइनस सौ नहीं समझना है, ये डैश लगा हुआ है, यह है 100 डिग्री सेल्सियस। आगे बढ़ते हैं, इसी को यदि हम इसी को यदि हम केल्विन में कहें तो 373 डिग्री केल्विन जो होगा इसका सही आंसर होगा। तो डिग्री सेल्सियस में 100 और 373 होगा केल्विन में। अगला प्रश्न है, वायु से ऑक्सीजन प्राप्त करने की विधि कहलाती है, तो यहाँ पर इसका सही आंसर होगा प्रभाजी आसवन इसे कहते हैं। जब हम वायु से विभिन्न विभिन्न गैसेस यानी नाइट्रोजन ऑक्सीजन अलग अलग करते हैं तो उसे प्रभाजी आसवन कहते हैं। अगला प्रश्न है, ऑक्सीजन का क्वथनांक है यानी कि बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है गैस का, ये मैंने आपको वीडियो में बताया था। आंसर है minus one eighty three degree Celsius. अगला प्रश्न है, क्वथनांक यानी कि बॉइलिंग पॉइंट्स पे ही अब मैं क्वेश्चन बता रहा हूं। कार्बन डाइऑक्साइड का क्वथनांक है यानी बॉइलिंग पॉइंट है, आंसर है minus seventy eight point five degree Celsius. अगला प्रश्न है, नाइट्रोजन का क्वथनांक है यानी बॉइलिंग पॉइंट है नाइट्रोजन का minus one ninety six degree Celsius. अगला प्रश्न, ये प्रश्न आ चुका है एग्जाम में, पेट्रोल का क्वथनांक क्या है? वह है 95 डिग्री सेल्सियस, 95 याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, आयोडीन का क्वथनांक क्या है? तो इसका सही आंसर होगा 184.3 डिग्री सेल्सियस, याद रखना है 184.3 डिग्री सेल्सियस। अगला प्रश्न है, मीथेन का क्वथनांक क्या है? तो ये सभी एग्जाम्स में आने की प्रोबेबिलिटी है या फिर आ चुके हैं, इन्हीं के आधार पे मैं आपको ये क्वेश्चन करवा रहा हूं। तो इसका आंसर होगा minus one sixty one point five degree Celsius, याद रखना है माइनस एक सौ इकसठ दशमलव पांच डिग्री सेल्सियस। अगला प्रश्न है, कार्बन मोनोऑक्साइड का क्वथनांक यानी कि बॉइलिंग पॉइंट क्या होगा? इसका सही आंसर है minus one ninety two degree Celsius, minus एक सौ बयानवे डिग्री सेल्सियस। अगला प्रश्न है, पारे का क्वथनांक क्या है? एग्जाम में आ चुका है। इसका आंसर होगा 356.9 डिग्री सेल्सियस। याद रखना है, इसे तो क्लिनिकल थर्मोमीटर्स में इस्तेमाल करने का कारण ही ये होता है क्योंकि इसका क्वथनांक जो होता है वो बहुत ज्यादा उच्च होता है, अधिक होता है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, अत्यधिक उच्च तापमान मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग होता है? सोचने की कोशिश करिए। इसका सही आंसर होगा पायरोमीटर। याद रखिएगा, पायरोमीटर से अधिक तापमान, बहुत अधिक तापमान मापा जाता है। अगला प्रश्न है, मध्यम तापमान यानी मीडियम टेम्परेचर मापने के लिए उपयोग किया जाता है, तो किस यंत्र का उपयोग करते हैं सोचिए। इसका आंसर आएगा थर्मोकपल। याद रखिएगा थर्मोकपल। अगला प्रश्न है, मानव शरीर का तापमान मापने के लिए उपयोग होता है, किस यंत्र का इस्तेमाल करते हैं? सोचने की कोशिश करिए। यह है नैदानिक थर्मोमीटर यानी कि क्लिनिकल थर्मोमीटर, याद रखना है। अगला प्रश्न है, मानव शरीर का सामान्य तापमान होता है, एग्जाम में आ चुका क्वेश्चन है, तो इसका आंसर आएगा 98.6 डिग्री फारेनहाइट। याद रखना 98.6 डिग्री फारेनहाइट में है और डिग्री सेल्सियस में 37 डिग्री सेल्सियस, दोनों मैंने आपको बता दिए। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, ठोस पदार्थों को शुद्ध करने के लिए किस विधि का प्रयोग करते हैं? ठोस पदार्थों को शुद्ध कैसे करेंगे, सोचने की कोशिश करिए। आंसर है क्रिस्टलीकरण। याद रखना है क्रिस्टलीकरण। अगला प्रश्न, अशुद्ध नमूने को फिटकरी से पृथक पृथक करना कहलाता है, इसका सही आंसर होगा क्रिस्टलीकरण, यानी कि फिटकरी को घुमाकर हम जल में जब गंदगी साफ करते हैं तो उसे क्रिस्टलीकरण कहते हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, समुद्री नमक से अशुद्धि किस विधि द्वारा दूर की जाती है? ये सब एग्जाम में आ चुके क्वेश्चन हैं। इसका सही आंसर होगा क्रिस्टलीकरण। इसका सही आंसर है क्रिस्टलीकरण। अगला प्रश्न, ऐसे गुण जिन्हें देखा जा सकता है, तो सोचने की कोशिश करिए, वीडियो में मैंने आपको क्या बताया था, ऐसे गुण जो देखे जा सकते हैं कहलाते हैं भौतिक गुण। याद रखना है, कैसे गुण? भौतिक गुण। यदि अभी तक आपको याद नहीं हुआ है तो अच्छे से पहले थ्योरेटिकल पोर्शन को अच्छे से पढ़ना है। अगला प्रश्न, रंग कैसा गुण है, यानी कि भौतिक गुण है या रासायनिक गुण है, मैं आपको ऑप्शन दे रहा हूं, सोचने की कोशिश करिए। तो रंग है भौतिक गुण, याद रखना किसी भी चीज का रंग भौतिक गुण होता है। अगला प्रश्न, वे गुण जो पदार्थों की आंतरिक संरचना को दर्शाते हैं, कैसे गुण कहलाते हैं, भौतिक या रासायनिक? इसका सही आंसर होगा रासायनिक गुण। आंतरिक संरचना को रासायनिक गुण दर्शाते हैं और रंग एक भौतिक गुण है। तो आप समझ लीजिए आपका रिवीजन बहुत बेहतर होता चला जा रहा है यदि आपने थ्योरेटिकल पोर्शन अच्छे से पढ़ लिया है तो। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, तापमान कैसा गुण है? इसका आंसर होगा रासायनिक गुण। याद रखना, टेम्परेचर एक प्रकार से रासायनिक गुण है। अगला प्रश्न, घनत्व यानी डेंसिटी कैसा गुण है? तो इसका आंसर होगा भौतिक गुण। घनत्व एक भौतिक गुण है। अगला प्रश्न, द्रवणांक यानी कि मेल्टिंग पॉइंट कैसा गुण है? तो इसका आंसर होगा ये भी एक भौतिक गुण है। आगे बढ़ते हैं, फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, आयतन कैसा गुण है? अभी सब सबके सब एक सीरीज में क्वेश्चन आ रहे हैं क्योंकि इन्हीं के ऊपर एग्जाम में अलग-अलग प्रकार, इन्हीं के ऊपर सीधे-सीधे ये क्वेश्चन बनते हैं। तो इसका आंसर होगा ये एक रासायनिक गुण है। आयतन एक रासायनिक गुण है, ये बात आपको याद रखना है। अगला प्रश्न, कठोरता कैसा गुण है? हार्डनेस कैसा गुण है? तो इसका आंसर होगा भौतिक गुण है। यह एक भौतिक यानी फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक है। अगला प्रश्न, क्वथनांक यानी बॉइलिंग पॉइंट कैसा गुण है? तो पदार्थ का यह एक भौतिक गुण है, ये याद रखना है। कैसा गुण है? भौतिक गुण है। अगला प्रश्न, बहाव यानी फ्लो कैसा गुण है? कोई पदार्थ, कोई द्रव यदि बह सकता है तो ये उसका कैसा गुण है, रासायनिक या भौतिक? इसका आंसर आएगा भौतिक गुण है। बहाव यानी फ्लो भौतिक गुण कहलाता है। अगला प्रश्न, पदार्थ की मात्रा कैसा गुण है? तो इसका सही आंसर होगा रासायनिक गुण, यानी पदार्थ की मात्रा उस पदार्थ का रासायनिक गुण होता है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न करते हैं। अगला प्रश्न है, बनावट कैसा गुण है? यानी कि कोई भी पदार्थ जिस स्वरूप में बना है वह कैसा गुण है? तो वह उसका रासायनिक गुण है, याद रखना है। अगला प्रश्न, रंग परिवर्तन कैसा गुण है? अभी हमने पिछले क्वेश्चन में पढ़ा है रंग कैसा गुण है, तो रंग भौतिक गुण है, लेकिन रंग परिवर्तन रासायनिक गुण है, ये बात आपको याद रखनी है। तो अगला प्रश्न है, दाब कैसा गुण है? तो इसका सही आंसर होगा रासायनिक। यहाँ पर परिवर्तन गलत ये प्रिंट हो गया है, यहाँ पर आएगा रासायनिक गुण, ये होगा एक रासायनिक गुण। अगला प्रश्न है, अलमारी में जंग लगना कैसी प्रक्रिया है? तो अब यहाँ पर हम पढ़ते हैं प्रक्रियाओं के बारे में। दो प्रकार की प्रक्रियाएं मैंने वीडियो लेक्चर में बताई थी, एक होती है भौतिक और दूसरी होती है रासायनिक। सोचने की कोशिश करिए, अलमारी में जंग लगना कैसी प्रक्रिया है? रासायनिक प्रक्रिया है, एक रासायनिक प्रक्रिया या परिवर्तन है। अगला प्रश्न, पेड़ों का काटना या पेड़ों को काटना कैसा परिवर्तन है? तो यह एक प्रकार का भौतिक परिवर्तन है, याद रखिएगा, एग्जाम में आए हुए सारे क्वेश्चन हैं। अगला प्रश्न, जल का वाष्प में बदलना कैसा परिवर्तन है, रासायनिक या भौतिक? सोचने की कोशिश करिए, यह आंसर आएगा इसका भौतिक परिवर्तन, यानी कि जब जल वाष्प में बदलता है तो ये इसका भौतिक परिवर्तन कहलाता है। वीडियो में मैंने अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया है इसको कि आखिर ऐसा क्यों होता है। अगला प्रश्न, मक्खन का बर्तन में पिघलना कैसा परिवर्तन है? सोचने की कोशिश करिए, यह है एक भौतिक परिवर्तन, ये भी मैंने वहां पर डिटेल में समझाया है। अगला प्रश्न, लकड़ी या कागज का जलना कैसा परिवर्तन है? सही आंसर होगा रासायनिक परिवर्तन। यदि आपने ये सोचा तो ये सही सोचा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न, मोमबत्ती का जलना कैसा परिवर्तन है? सोचने की कोशिश करिए, सही जवाब आना चाहिए। सही आंसर होगा रासायनिक और भौतिक दोनों ही प्रकार का परिवर्तन होता है मोमबत्ती का जलना। ये मैं डिटेल में समझा चुका हूं वीडियो में, अच्छे तरीके से देखा होगा तो आपको याद रहा होगा। अगला प्रश्न, पदार्थ का शुद्धतम स्वरूप कहलाता है। सोचने की कोशिश करिए आंसर, इसका सही आंसर होगा तत्व। यदि सही सोचा है तो आपकी तैयारी बेहतर है, गलत सोचा है तो फिर वीडियो पर जाना है। पदार्थ का शुद्धतम स्वरूप तत्व कहलाता है। अगला प्रश्न, तत्व शब्द का सबसे पहले प्रयोग किस वैज्ञानिक ने किया था? इनका आंसर है रॉबर्ट बॉयल ने सबसे पहले तत्व शब्द का इस्तेमाल किया था। अगला प्रश्न, ऊष्मा की सुचालक होती हैं, दो ऑप्शन दे रहा हूं, धातु या अधातु, सोचने की कोशिश करिए। आंसर होगा धातु। धातुएं जो होती हैं वो ऊष्मा की सुचालक होती है। अगला प्रश्न, वह गुण जिससे किसी धातु को चादर में बदला जा सकता है। चादर में बदला जा सकता है यानी धातु का एक टुकड़ा लीजिए, उसे पीटना शुरू कर दीजिए, वो फैलता चला जाएगा और चादर बनता चला जाएगा। इसे कहा जाता है आघातवर्धता। आघातवर्धता यानी मैलियाबिलिटी इंग्लिश में कहें तो, याद रखिएगा। अगला प्रश्न, वह गुण जिससे किसी पदार्थ को तार के रूप में खींचा जा सकता है। अब वही धातु का टुकड़ा लीजिए और खींचना शुरू कर दीजिए, वो अपना डायामीटर कम करते हुए लंबाई में बढ़ता चला जाएगा। इसे कहा जाता है तन्यता। तन्यता यानी इलास्टिसिटी। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न करते हैं। अगला प्रश्न है, सोडियम क्या है? सोडियम क्या है? सोडियम सोचने की कोशिश करिए, मैं ऑप्शन दे रहा हूं, अधातु, धातु या उपधातु। तो इसका सही आंसर होगा धातु, यानी सोडियम क्या है? एक धातु है। अगला प्रश्न, वह एकमात्र धातु जो तरल रूप में पाई जाती है। कौन सी धातु है जो तरल रूप में पाई जाती है? सोचने की कोशिश करिए, आंसर होगा पारा। पारा एकमात्र धातु है जो कि लिक्विड फॉर्म में पाई जाती है, बाकी सभी धातुएं ठोस होती है। अगला प्रश्न, पारा किस अयस्क से प्राप्त होता है? ये वीडियो लेक्चर में मैंने बताया था। इसका सही आंसर होगा सिनेबार। सिनेबार अयस्क है जिससे पारा प्राप्त होता है। अगले, अगला प्रश्न, पोटेशियम क्या है? सोचने की कोशिश करिए, धातु या अधातु? तो सही आंसर होगा धातु, यानी पोटेशियम एक धातु है। इन्हीं पर सीधे सीधे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगला प्रश्न, जर्मेनियम क्या है? सोचने की कोशिश करिए, धातु, उपधातु या अधातु? इसका आंसर आएगा उपधातु, यानी जर्मेनियम एक प्रकार की उपधातु होती है। अगला प्रश्न, ऑक्सीजन तथा हाइड्रोजन क्या है? सोचने की कोशिश करिए, धातु, अधातु या उपधातु? तो इसका सही आंसर होगा अधातु, यानी कि ऑक्सीजन और हाइड्रोजन जो होती हैं वो अधातु होती हैं। अगला प्रश्न, सिलिकॉन क्या है? सोचने की कोशिश करिए, धातु, अधातु या उपधातु? तो इसका सही आंसर होगा उपधातु, यानी कि सिलिकॉन एक उपधातु है। अगला प्रश्न, ज्ञात तत्वों की संख्या कितनी है? सोचने की कोशिश करिए, ज्ञात तत्वों की संख्या मैंने वीडियो लेक्चर में बताई थी। इसका सही आंसर होगा 108, यानी कि अभी तक ज्ञात तत्व जो है वो 108 हो चुके हैं। अगला और अंतिम प्रश्न है, कितने तत्व कमरे के तापमान पर गैस होंगे? सोचने की कोशिश करिए, आखिरी प्रश्न है, सही जाना ही चाहिए।
तो इसका सही आंसर होगा ग्यारह, यानी कि ग्यारह तत्व ऐसे हैं जो कमरे के तापमान पर गैस होते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो लेक्चर आपके काम आया होगा। तो इस वीडियो को यहीं खत्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।